हालो फ्रेंड्स आज की वेडियर हम डिस्कस करने वाले हैं लीट कोड विकली कॉंटेश्ट 266 का प्रॉब्लम सी that is minimize maximum of product distributed to any store प्रॉब्लम में क्या है आपके बास N number of shops हैं और साथ ही आपके बास M number of products हैं और सारे products different quantities में available है that are represented by quantities I ठीक है अब आपको क्या करना है जितने वी products हैं आपको उनको N shops में distribute करना हो और क्या नियम है क्या rule है कि आप एक store को at most एक ही product type का product देश सकते हो करके ठीक है उससे यादा नहीं देश कते हैं और आप कितना भी amount देश सकते हो जैसे अगर आपने swap number 1 को product type 1 दे दिया तो आप swap number को product type 2 नहीं दे सकते हैं आप at most एक टाइप का product दे सकते हो ठीक है और after distribution मिस हो सकता है किसी swap को जीरो भी product distribute करो let x be the maximum number of products given to any store ठीक है मिस आपको क्या करना जो x है maximum number of products given to any store उसको आपको as minimize as possible minimum possible करना है करें ठीक है लेकिन आपके एक नियम एक constant क्या है कि भी आपको सारे के सारे products को आपको distribute करना है आपको किसी को छोड़ना नहीं है कि भाई हमने 10 तो आपने 8 को दे दिया और 2 को छोड़ दिया remaining ऐसा नहीं चलेगा ठीक है और आपको return the minimum possible x करना है यह एक example लगते है n is equal to 6 है and quantity is क्या है 11 and 6 तो आपके total number of shops कितनी है आपके total कितनी 6 shops है और आपके दो number of products है product type 1 के कितना quantity है 11 and product type 2 का कितना quantity है 6 ठीक है अब आपसे बात करता हूं कि भाई आपको क्या करना है जो किसी भी shops को maximum product मिलने वाला है उसको आपको minimize करना है तो पहला विचार आपके mind में क्या आता है पहला विचार आपके mind में आता है कि अगर जैसे सबसे ज़्यदा brute force सोचा जाए तो आप किसी shop को देने जाने वाला maximum product वह 11 हो अगर आप 11 मान लो तो अगर आप 11 मान के चलता हूं सबसे brute force से approach श्टार करें तो आपने swap number 1 को 11 दे दिया तो आप यह value क्या हो चुकिए अब यह value क्या घटके 0 हो चुकिए swap number 2 को देने की बात है तो आपको क्या maximum 11 देना था लेकिन आपको 6 ही अफिलेबल है तो आपने 6 दिया remaining सारे को कितना जीरो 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 तो आप चाहो तो आपका answer 11 आराम से आ सकता है क्योंकि आप क्या करोगे आप जो भी maximum product था आपने उसको swap number 1 को दे या remaining जो भी थे उनको आपका answer कितना हो जाएका आपका answer हो जाएगा यहाँ पर 11 आपने आसानी से आपका answer पा लिया लेकिन अगर आपको और optimization चीए suppose मैं चाहता हूँ कि मेरा answer 10 हो तो क्या मेरा answer 10 possible हो सकता है अगर आप 10 देखना चाहो तो 10 का मतलब क्या है कि कि किसी भी product को maximum किसी भी shop को maximum 10 product मिले 10 product मिलने चाहिए 10 से ज्यादा नहीं तो अगर मैं shop number 1 को 10 देता हूँ अभी इसके आपका answer 10 भी पॉसिबल 10 भी आपका answer हो सकता है ठीक है कि 10 है तो अगर आप और optimization देखना चाहो और क्या हो सकता है तो अब आप सोचो कि अगर मैं इसको 9 दे सकता हूँ क्या आप चाहो तो 9 भी दे सकते हो आपका answer 9 रहेगा similarly 8 भी हो जाएगा 8 7 6 सब कुछ valid होता जाएगा 3 भी हो जाएगा तो अभी यहाँ पर कितना बच गया अगर इसी के बाद अगर आप और आगे जाना चाहो अगर आपका answer 2 हो सकता है कि आपको अगर आपका answer 2 होगा तो आप swap 1 को दोगे कितना swap 1 को दोगे आप 2 तो यह कितना बच जाएगा 9 तो यह यहाँ से जाते हैं कितना 1 बच जाएगा आपने यह 10 थे 10 को आपने 5 में डिस्ट्रिबूट कर दिया अब आपका यह वन बचा तो आपने 6 को वन दे दिया तो यह खत आपने 2 देना चाहा तो आपका answer exist नहीं करा तो आपका answer कितने कितनी से कितनी range बाया 3 से लेके आपका answer कितने range में exist किया आपने 3 से लेके 11 तक सारे answer possible है आपके पास लेकिन real time में अगर सबको check करने जाओगे तो आपको n-square approach लग जाए कर एक मस time limit आ जाए कर ठीक है जो हमा किज क्या होगा आप हो सकता है किसी swap को at most आप one product ही दे पाओ कर गए क्योंकि देखो अगर आपका एक swap है तो उसका quantity one तो हो गई हो सकता है आप किसी एक swap को one product दे पाओ और किसी भी एक swap को maximum कितने product दे सकते हो जो भी आपके पास जितने भी quantities available होंगी जैसे कि यह quantities available थी तो 11 116 तो आप किसी भी swap को at most आप 11 11 product दे सकते हो आपका एक given range आपको पता है कि one से लेके जो maximum होगा आपकी array का quantity का वही आपका answer होगा possible तो जब भी आपका answer given range में exist कर रहा होगा जैसे यहाँ पर आपको पता है कि 1-11 की range में आपका exist होगा लेकिन in actual आपका answer 3 से आपको optimal कहां मिला आपको 3 पे मिला ठीक है मैंने आपको क्या बता दिया कि आपका answer 1-11 की range में exist करेगा लेकिन आपका answer क्या आया आपका optimal answer means जो minimum possible था maximum of products का वो 3 था आपको answer कहां मिला 1-11 मैंने आपको range बता है और आपका optimal answer आया 3 तो means आपको अगर मैंने एक range बता दिया तो अगर आपक rule बना लो जब भी आपका answer एक given range में exist करेगा तो सबसे efficient और सबसे तगड़ी और सबसे आसान अप्रोच होती है binary search binary search आप ये आपके given range पे लगाओगे आपको आपका optimal answer मिल जाएगा कोई rock and science नहीं ये आप नियम बना लो करके भाई ये नियम है इसको इसके उपर छान्मिन करने की बात ही नहीं अगर आपका answer given range में exist कर रहा तो एक तरीका क्या है आप ये brute force कर लो जैसे आम ने किया 11 9 10 से आगे बढ़ना चाहते हूं तो आपको binary search करना पड़ेगा और आपका answer अगिश्क्राइब दिखते हैं कैसे आएगा और बहुत आसान है और बहुत ही simple है आप एंस्क्राइल अप्रोच का code लिखने का try करेगा अगर नहीं आएगा तो जरूर बताएगा मैं जरूर इसका code पॉसिबल होगी देखो आपको 11 एंट इसमें maximum कितना है यहाँ पर 2 क्योंकि आप किसी भी सॉप को 11 से ज्यादा नहीं दुपाऊगा क्योंकि आप एक सॉप को किसी particular product एक ही टाइप का product दे सकते हो उस्से ज्यादा नहीं दे सकते करें ठीक है तो मिस्स आपको L is equal to 1 हो गया और आपकी binary search वाली loop क्वट चलती है while L less than equal to R तब तक यह loop चलती है ठीक है तो उसमें सबसे पहला काम आप क्या करोगे सबसे पहला आप mid लोगे mid in the sense L plus R by 2 तो L plus R by 2 यह होता है mid आपका ठीक है तो अगर आप यहाँ पे देखें तो आपका L plus R by 2 क्या होगा 1 plus 11 by 2 यानि 6 है तो मैं क्या check करूँगा पता है मैं देखूँगा क्या 6 मेरा answer हो सकता है 6 मेरा answer का मतलब क्या होगा आप किसी भी swap को 6 से ज्यादा product नहीं दोगे किसी miss जो भी swap है आप उसको एक ही particular type का product देगा और उसकी value का 6 से जादा नहीं होनी चीए क्योंकि 6 होगा तभी तो आपका जो minimum होना चीए सारे maximum का answer आपका 6 होना चीए miss आप एक swap को 6 से जादा product नहीं दे सकते हैं तो अगर मुझे 6 देना तो swap number 1 को मैं क्या दूँगा swap number 1 क 2 है तो आप swap number 2 को 3 को कितना दे पाऊगो 2 से जादे नहीं सकते बाकि सारे क्या हो जाएंगे 0 तो देखो swap number 1 को आपने 6 दिया 2 को 5, 3 को 2, 4, 5, 6 को आपने 0 दिया अब इन सब का इन सब का maximum क्या है इन सब का maximum है 6 तो आपना answer क्या आ गया 6? मिन्स आपको क्या दिया था? आपको जो भी maximum product आप दे रहे हो उसको आपको minimize करना तो आपका answer क्या है 6? तो 6 आया तो आपको तो optimal छी आपको minimum करना इस 6 को तो मिन्स आपको आपकी range घटानी पड़ेगी अगर आपका answer exist कर रहा है मिन्स आपके सारे product खतम हो गए 11 और 2 दोनों का अपने utilize कर लिया तो आपको minimize करना की क्या करना पड़ेगा? R is equal to mid minus 1 ठीक है? तो mid minus 1 करोगे तो R की value क्या हो जाएगी? R की value हो गई 5 अगर R की value 5 होई तो यहां से mid आपका क्या हो जाएगा? यहां से आपका अगला मिट होगा 1 plus 5 by 2 ठीक है? 9, 10, 11 यह आपके 11 नमबर से और मैंने आपको बूल दिया कि आपका answer 1 से लेके 11 की range में exist कर रहा है तो आपको बताना है कि आपका answer कौन होगा? पहले आपने 6 को चेक कर लिया, 6 आपका possible answer है तो आपको तो आपके 6 को minimum करना है जो maximum है इसको minimum करना है तो आपके range को जैसे आपका L is equal to 1 था पहले यहां पे 1 पे था and R आपका कहां पे था? 11 पे था तो आपके R को मिट मैनस 1 कर दोगा, आपका R यहां से यहां shift हो जागा, R आपका 5 हो चुका है, ठीक है, 5 हुआ तो इस बार आपका next time आपका mid क्या बना, इस बार आपका mid क्या बचा 3, तो आपके check करो कि भई आपका answer 3 possible है क्या, तो आपको check करना कि आपका answer 3 possible हो सकता है की नहीं, तो यह check करने के लिए हम क्या देखेंगे, कि सबसे पहला चीज क्य आपका 11 utilize हो गया, अब आपके वास यह swap number 5 है, ठीक है, तो आपके वास यह 2 बचा है, तो आप swap number 5 को 2 देदेगे, and swap number 6 को 0 देदेगे, ठीक है, अब कुल मिला जुला कि इसका है, यह जो आली range है, इसका maximum क्या है, इसका maximum है 3, तो आपका answer 3 भी possible है, पहले means आपका answer क्या था, पहले आपका answer था 6, ठीक है, तो 6 को आप और optimize करने का है, तो आपका answer कितना हो गया, possible 3, तो अब 3 है, अब इसको और optimize करना चाहोगा, means आपका जो R है, अब आपने R को और छोटा करो, means अगर आपको mid को छोटा करना है, तो आपको R की range घटानी पड़ेगी, तो मैंने R को क् होगा, 1 plus 2 by 2, तो 1 plus 2 by 2 क्या होता है, 1, तो आप क्या check करो कि अगर आप 1 दे रहो हो, तो आपका answer possible है क्या, तो आपको ये check करना, अगर आपका answer 1 हो, means आपका answer 1 से ज्यादा amount नहीं दे सकते, तो अगर आप ये जो आपका 11 है, आप इसी में से अगर आप देना चाहोगे, त सारे सापको अगर मैं 1, 2, 3, 4, 5, 6, सापको मैं 1, 1 दे दिया, तो अभी यहां कितना 6 बज गया, और इधर भी कितना 2 बज गया, तो 6 plus 2, ये 8 तो बज गया आपके ना, तो ये आपका answer possible नहीं हो सकता, क्योंकि भाई, आपको तो सारे के सारे utilize कर देना है, आपको constant में गीव क्या हो जाएगा, mid plus 1, ठीक है, तो L is equal to mid plus 1 करोगे, तो mid कितना है, 1, तो L is equal to kya होगे, 2, तो L is equal to 2 होगे, तो L और R दोनों क्या होगे, 2 पे आगे, ठीक है, तो यहां पे आपका mid क्या होगा, अब आपका mid क्या होगा, अब आपका mid होगा, 2 plus 2 by 2, that is होगा 2, ठीक है, 2 plus 2 by यह गких तो आपको हुता है , आप इसका कितना? बज गया पिर वह इन एक पिए आप है explicar, यह ख़तन हो पिर भी आपको यह दो तो यह भी आपका अंसर नहीं हो सकता, तो आपको आपकी range को और बढ़ाना पड़ेगा, range को बढ़ाना पड़ेगा, आप ज्यादा डिस्रिबूट करोगे, तभी तो यह चीज खतम हो पाईगी, एचि मतलब बगार आप जादे जादे नमबर डिस्रीबूट करो जैसे आप सुरू में 6 डिस्रीबूट कर रहे थे तो इस सारे प्रोट्ट आसानी से खतम हो गये तो आपको आपको डिस्रीबूट करने वाइल रेंज बढ़ानी पड़ेगी तो इसलिए आपको लगए तो अ दौरान आपका optimal answer क्या आया था? optimal answer आया था आपका 3 ठीए तो यह हमारा code है, यह हमार अप्रोच है इसके अब इसलिए हम code देखेंगे तो ज्यादा बेटर understanding मिलेगी ठीए सबसे पहले आपने क्या किया? max को हमने क्या लिया? आप maximum number find करना चाहते हो, आप क्या रहेगा, फिर हमने Q मतलब quantities है, तो हमने जितने भी quantity सी product type की, सबको traverse के और maximum को हमने find कर लिया, और L को हमने 1 से start के, means आपका answer कम से कम 1 जरूर होगा, क्याकि आपका एक product होगा और उसकी quantity 1 होगी, तो आपका answer 1 होगा, या फिर आपका answer कितना ह आपको answer find करना है, जिसे यह 1 से 11 तक range दिया और आपको optimal answer find करना था, जो कि आपको 3 मिला था, ठीक है, तो हम यह देखिएं कैसे करेंगे, सबसे बहुल आपने क्याकिलिया, current is equal to 0, current किसके लिए, कि भाई आपने सारे साप्स को कितना distribute कर पा रहे हो, ठीक है, तो i is equal to 0 से i is in q.size, आपने traverse के आपने quantities की लूप को, और अगर आपका answer qi quantity है, तो आप qi plus mid, या आप ceiling of qi by mid आप देपाऊगे, अगर सपोस, अगर आपका 11 है, ठीक है, और आप कितना द मिल आएगा, 11 plus 3, means आपको यहां से क्या मिल आएगा, 11 plus 2, that is 13 by 3, that is 4, आप 4 लोगो distribute कर पाऊँ करके, ठीक है, अगर आप 3, 3 distribute करना चाहते हैं, तो आप कितना कितना distribute कर पाते हैं, 4 लोगो distribute कर पाते हैं, अगर आप 11 by 3 करोगे, तो क्या आता है, 3 आता है, लेकिन आपको 2 बज़ जा रहे हैं, तो अगर आप देखो, 3, 3, 3, यह 2, आप ऐसा करके distribute करते हैं, तो इसलिए हमने ceiling value लिया, क्योंकि आप किसी भी, एक भी product को आप छोड़ना नहीं चाहते हो, 11 mod 3 तो 2 हो जाता है, तो आपने 2 को भी नहीं छोड़ना चाहते हैं, इसलिए हमने क्या किया, QI plus mid minus 1, इतनी लोगों को आपने cover कर लिया, तो current plus equal to D means current क्या maintain करा, कितनी swaps cover हो गई, ठीक है, तो इतनी swaps cover हो गई, अगर current less than equal to N है, तो means आपका काम बन गया, क्योंकि अगर सारे के सारे swaps को मिल गया, तो बहुत अची बात है, या फिर कुछ swaps को 0 भी मिला, तो भी अगर सपोज आप 11 देना चाहते है, swap number 1 को आपने 11 दिया, swap number 2 को आपने 2 दे दिया, बाकि सापको आप 0, 0 दे दोगे, तो मिसे आपे 200 सी cover हो गई, तो भी काम चलेगा, बाकि सापको आप 0 दे दोगे, तो अगर आपका ये हुआ, तो आपका answer is equal to mid कर दो, क्योंकि आपका mid answer possible, r is equal to mid minus 1, कि और optimal हो सकता है, जैसे कि आपका 6 possible था, तो आपने r की range को 5 पे पहुच जाए दे, और optimality के लिए, ठीक है, अगर आपका answer possible नहीं है, तो आपका answer possible नहीं है, तो आपका answer possible नहीं था, क्योंकि सारी की सारी साप्स कवर होने के बाद भी काई सारी साप्स बच जा तो ऐसे टाइम पर आपको क्या करना पड़ेगा, आपकी L की range को बढ़ाना पड़ेगा, क्यों, क्योंकि आप ज्यादा ज्यादा डिस्रीबूट करोगे, तो आपका जो range है, ज्यादा साप्स कवर होने के बतले, required number of less than equal to n साप्स कवर होगी, जैसे हमने यहाँ पर L is equal to mid plus 1 किया था, तो यह हमने कर दिया, in the last return answer, इसको open run करते हैं, yes, finished, yes, it is accepted, तो यह वाले जो अप्रोच है, यह वाले अप्रोच की time complexity के है, time complexity है, इसकी o of n log n, क्योंकि बाइनेर सर्च जो होता है, जो उपर वाली loop है, while less than equal to r, यह कितने time चल रही है, यह login type चलती है, ठीक है, और हर login time में आप n बार अपनी loop को traverse करें, तो total time complexity क्या हो जागी, n log n, यह कितनी बार चल रहा है, o of n time चल रहा है, ठीक है, तो n log n, आपकी time complexity होगी, आपने एलक सो कोई space का use किया है, देखिए, हमने एलक सो कोई space का use किया है, तो आपका space complexity हो क्या है, o of 1, ठीक है, तो friends, मैं आशा करता हूँ, आपको इसका explanation and code 2 नहीं समझ में आ रहा होगा, फिर भी अगर आपको कोई दिक्कत है, तो comment section में जरूर रताइएगा, और एक नियम की भई, जब भी आपका answer एक given range में exist करेगा, तो आप इसको accept कर लो, को आपको binary search लगाना ही है, क्योंकि आपके पास और कोई राष्टा ही नहीं, आप कुछ और करके answer निकाली नहीं सकते, और कोई राष्टा नहीं, जब भी आपका answer, जब भी आपको approach क्लियर नहीं है, तो और आपका answer given range में हो, तो binary search लगेगा, ठीक है, अगर आपको वीडियो पसंदा रहे हैं, तो वीडियो को लाइक किए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, और में फ्रेंड्स का सेर कीजिए, वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत थैंकियो फ्रेंड्स, जल्द मिलेंगे नेक्ट वीडियो में, तिल दिन, टेक किया, बबबाई, एंड हैकी, हैपी कोडिंग, थैंकियो